दोस्तों, अगर आप भी RohitSharma और Virat Kohli को महान बल्लेबाज मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, FINAL मैच से पहले South Africa के खिलाड़ियों ने भारत को धमकाते हुए दिया भड़काऊ बयान, तो RohitSharma और Virat Kohli ने पलटवार कर दिया मुंहतोड़ जवाब। जी हां दोस्तों, भारत और South Africa के बीच वर्ल्ड कप का FINAL मैच खेला जाने वाला है। इस बीच FINAL के शुरू होने से पहले South Africa के खिलाड़ियों ने भारतीय टीम को धमकाते हुए जहरीला बयान जारी कर दिया है। वहीं पलटवार करते हुए RohitSharma, Virat Kohli ने भी एक ऐसा मुंहतोड़ जवाब जारी कर दिया जिसको सुनकर आप भी उन्हें सलाम ठोकने वाले हैं। तो आखिर FINAL से पहले South Africa और भारतीय खिलाड़ियों के बीच कौन सी तीखी बहस देखने को मिल गई है, यह तो आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है भारत और South Africa की टीम में किसका प्रदर्शन अभी तक सबसे शानदार रहा है? अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, t20worldcup का FINAL मैच भारत और South Africa के बीच में बारबाडोस के केंसिंगटन ओवल स्टेडियम पर खेला जाने वाला है, जो उनतीस जून को रात आठ बजे से भारतीय समय अनुसार प्रारंभ होगा। ऐसे में वर्ल्ड कप के FINAL मैच को लेकर तमाम तरह की प्रतिक्रिया सामने आ रही है, लेकिन इस बीच South Africa के खिलाड़ियों ने FINAL से पहले भारत को धमकाया है। वहीं भारतीय खिलाड़ियों ने भी पलटवार कर मुंहतोड़ जवाब देते हुए सभी को हैरान कर दिया, जिसमें कप्तान Aiden Markram ने बयान देते हुए कहा कि भारत और South Africa के बीच खेले जाने वाले FINAL मैच के लिए हमारी टीम पूरे तरीके से तैयार है और इस मैच के लिए हमारी टीम के सभी बल्लेबाज और गेंदबाज पूरी तरह से तैयार हो चुके हैं, जहां पर हमारी टीम के सभी खिलाड़ी भारतीय टीम को बुरी तरीके से हराने के लिए तैयार हैं। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम और South Africa की टीम के बीच खेले जाने वाले इस मैच में भारतीय टीम को अब उसकी असली औकात दिखाने के लिए हमारी टीम के खिलाड़ी तैयार हो चुके हैं। ऐसे में अब हमारी टीम के खिलाफ भारतीय टीम को किसी भी कीमत पर FINAL मैच में जीत दर्ज करने का मौका नहीं मिलेगा। वहीं David Miller ने बयान देते हुए कहा कि भारत और South Africa के बीच खेले जाने वाले FINAL मैच में दोनों टीम लगातार जीत के साथ FINAL में जगह पक्की कर चुके हैं। ऐसे में अब दोनों टीमों के बीच में एक रोमांचक मैच देखने को मिलने वाला है। मुझे उम्मीद है इस बार हमारी टीम के खिलाफ भारतीय टीम का बिल्कुल भी बेहतर प्रदर्शन देखने को नहीं मिलेगा, जिसके चलते हमारी टीम पहली बार चैंपियन बन जाएगी। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम के पास में काफी ज्यादा बेहतरीन गेंदबाज और बल्लेबाज मौजूद हैं, लेकिन हमारी टीम के खिलाड़ी बेहतर प्रदर्शन करते हुए भारत को उसकी असली औकात दिखाने के लिए तैयार है। वहीं QuintondeKock ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम के पास में काफी ज्यादा बेहतरीन गेंदबाज और बल्लेबाज मौजूद हैं, लेकिन South Africa की टीम भी कमजोर नहीं है। South Africa की टीम ने जिस प्रकार से इस वर्ल्ड कप के अंदर बेहतर प्रदर्शन करते हुए बड़े अंतर से मैच जीते हैं, साथ में रोमांचक तरीके से दबाव का हैंडल करते हुए मैच को अपने नाम किया है, तो हमारी टीम को और भी ज्यादा मजबूत बना चुके हैं। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि अब हमारी टीम के खिलाड़ी बेहतर प्रदर्शन करते हुए भारतीय टीम को उसकी असली औकात दिखाने के लिए तैयार हैं। ऐसे में हमारी टीम के खिलाफ भारतीय टीम FINAL में हार के लिए तैयार रहे। वहीं भारतीय टीम के कप्तान RohitSharma ने मुंहतोड़ जवाब देते हुए कहा कि भारत और South Africa के बीच खेले जाने वाले इस मैच में हमारी टीम को जीत दर्ज करने से कोई रोक नहीं पाएगा। हमारी टीम को काफी ज्यादा कमजोर समझा जा रहा है क्योंकि हमारी टीम बड़े मैच में खराब प्रदर्शन करती है, लेकिन इस बार हमारी टीम के सभी खिलाड़ी बेहतरीन तरीके से प्रदर्शन करने के साथ FINAL में विरोधी टीम को परेशान करेंगे। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि इस मैच में भारतीय टीम के सभी खिलाड़ी टीम की स्थिति को समझकर बेहतर बल्लेबाजी और गेंदबाजी करने के साथ South Africa की टीम को दबाव में डालेंगे और मैच को अपने नाम कर वर्ल्ड कप चैंपियन बन जाएंगे। वहीं Virat Kohli ने बयान देते हुए कहा कि भारत और South Africa के बीच T20WorldCup का FINAL मैच खेला जाने वाला है। हालांकि अभी तक वर्ल्ड कप के अंदर मैंने बिल्कुल भी बेहतर प्रदर्शन नहीं किया, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि हमारी टीम सेमीफाइनल में खराब प्रदर्शन और किस्मत के सहारे जीत के साथ FINAL में पहुंच गई है, बल्कि हमारी टीम ने बेहतर प्रदर्शन कर सभी को प्रभावित किया है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि South Africa की टीम अपने आप को काफी ज्यादा मजबूत समझ रही है, लेकिन इस बार हमारी टीम के सभी खिलाड़ी बेहतर प्रदर्शन करते हुए वर्ल्ड कप FINAL में South Africa को हराकर चैंपियन बनेंगे। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है भारत और South Africa के बीच खेले जाने वाले मैच में कौन सी टीम जीत दर्ज कर सकती है? अपनी राय में नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें।
दोस्तों, टी ट्वेंटी विश्व कप के सेमीफाइनल मुकाबले में हमारी प्यारी टीम इंडिया ने इतिहास लिख दिया। ये तीसरा मौका है जब team India T twenty world cup के FINAL में पहुंची है। इससे पहले साल 2007 और फिर 2014 में टीम इंडिया ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के FINAL में जगह बनाई थी। रोहित शर्मा ने फ्रंट से टीम इंडिया को लीड करते हुए लाजवाब बल्लेबाजी की मात्रा उनतालीस गेंदों में सत्तावन रन ठोक छह चौके और दो तूफानी छक्के भी लगाए। तो बची कुछ कसर सूर्य, हार्दिक और Ravindra Jadeja ने पूरी करते हुए इंग्लैंड के खिलाफ टीम इंडिया को 20 ओवर में एक सौ इकहत्तर रनों के माउंट एवरेस्ट जैसे लक्ष्य तक पहुंचा दिया था। लेकिन भारतीय स्पिन गेंदबाजी के सामने पूरी इंग्लैंड टीम सोलह दशमलव चार ओवर में केवल एक सौ तीन रन बनाकर ढेर हो गई। इंग्लैंड की बेबस बल्लेबाजी का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि उनकी ओर से सर्वाधिक पच्चीस रन की पारी हैरी ब्रुक ने खेली। ब्रुक के अलावा जॉस बटलर ने तेईस रन बनाए। इंग्लैंड के साथ बल्लेबाज दोहरे अंक तक भी नहीं पहुंच पाए। भारत की ओर से Kuldeep Yadav और Axar Patel ने तीन तीन विकेट चटकाए। इन दोनों के अलावा Jasprit Bumrah ने दो विकेट लिए। इसके साथ ही टीम इंडिया ने साल दो हज़ार बाईस में इंग्लैंड से मिली दस विकेट की करारी हार का बदला भी ले लिया। इसके बाद अब टीम इंडिया अपने लक्ष्य से केवल एक कदम दूर रह गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, अब टीम इंडिया उनतीस जून को FINAL मुकाबले में South Africa से भिड़ेगी। यह मुकाबला केंसिंगटन ओवल बारबाडोस में खेला जाएगा। South Africa ने पहले सेमीफाइनल मुकाबले में अफगानिस्तान को नौ विकेट से हराकर पहली बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के FINAL में जगह बनाई थी। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का FINAL मुकाबला भारतीय समय अनुसार रात आठ बजे शुरू होगा, जबकि इसका टॉस आधे घंटे पहले यानी साढ़े सात बजे होगा। यानी कि यह चुनौती टीम इंडिया के लिए आसान नहीं है, क्योंकि South Africa लगातार अपने सभी मैच जीतकर यहां तक पहुंची है। उन्होंने भारत की तरह एक भी मैच नहीं गंवाया है। ऐसे में उनका कॉन्फिडेंस भी आसमान छू रहा है। तो तभी तो अब अफ्रीका के करीब महान खिलाड़ियों ने बेहद अतरंगी और बड़बोले अंदाज में टीम इंडिया का स्वागत इस FINAL में किया है। उनकी तारीफ करने के साथ साथ अब उन्हें खुली चुनौती भी दी है। जी हां दोस्तों, सबसे पहले तो मिस्टर 360 एबी डिविलियर्स ने बड़ा बयान देते हुए कहा है, ऐसा लग रहा है कि इस बार का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप तो टीम इंडिया का ही है। रोहित शर्मा ने जिस तरीके से टीम को लीड किया, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की, फिर चतुराई भरी कप्तानी करते हुए सामने वाली टीम को अपने ऊपर हावी ही नहीं होने दिया। दुनिया में यदि सबसे बेहतरीन स्पिनर किसी के पास है तो वो भारतीय टीम के पास है। Axar Patel और Kuldeep Yadav ने लाजवाब बॉलिंग की। फाइनली अब टीम इंडिया FINAL में हमारे सामने अंतिम चुनौती है, लेकिन मुझे लगता है कि इंडिया के होते हुए ये हमारा FINAL जीतना बिल्कुल भी आसान नहीं रहने वाला है। मैं यही प्रार्थना करूंगा कि हमारी टीम आसानी से ये मैच जीते और पहली बार विश्व चैंपियन बने।
तो दोस्तों, ग्रीम स्मिथ ने भी बड़ी बात कह दी है। जी हां, उनका मानना है कि वाकई में रोहित शर्मा की कप्तानी की तारीफ करनी पड़ेगी, दाद देनी होगी जिस तरीके से उन्होंने बैटिंग की है और अपनी टीम को यहां तक लेकर आए हैं। उन्होंने अपने खिलाड़ियों को बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया है। अब अफ्रीका और इंडिया दो टीमें FINAL में हैं, जो दुनिया की दो सबसे बेस्ट टीमें हैं। हालांकि मुझे काफी डर लग रहा है क्योंकि टीम इंडिया बहुत ही ज्यादा मजबूत है, लेकिन मुझे अपने खिलाड़ियों पर भरोसा है। इस पिच पर स्पिन गेंदबाजों को कुछ खास मदद नहीं मिलने वाली। ऐसे में मुझे लगता है कि हमारी टीम ये मैच जीत सकती है क्योंकि यहां भारत के स्पिन गेंदबाज बेबस हो जाएंगे। तो केवल वही नहीं दोस्तों, हाशिम आमला ने तो यहां तक कह दिया कि टीम इंडिया को कभी भी हल्के में नहीं लिया जा सकता है, क्योंकि भारतीय टीम पिछले वर्ल्ड कप के भी FINAL में पहुंची थी। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ेगा कि टीम इंडिया को हम FINAL में नहीं जीतने दे सकते हैं, क्योंकि हम भी पहली बार FINAL में आए हैं। ऐसे में हमें किसी भी कीमत पर यह ट्रॉफी जीतनी है। हम सब मैदान पर पहले आए थे तो हम यहाँ की परिस्थितियों पर पिच रिपोर्ट से सबसे वाकिफ हो चुके हैं। टीम इंडिया अभी तुरंत मैच खेल कर आ रही है तो वो एडवांटेज में रहेगी। मुझे लगता है कि इस मैच में हमारा पलड़ा भारी है, चाहे गेंदबाजी हो या बल्लेबाजी। उनके अलावा अब अफ्रीका के महान तेज गेंदबाज डेल स्टेन का घमंड भी सिर चढ़कर बोला है। उनका कहना है कि यह FINAL मुकाबला गेंदबाजों के बीच होने वाला है। जिस टीम के गेंदबाजों ने सबसे अच्छी बॉलिंग की वो टीम जीत जाएगी। यहाँ की पिच मैंने देखी है, यहाँ स्पिन गेंदबाजों के लिए उतनी ज्यादा हेल्प नहीं है। मैं तेज गेंदबाजों के बीच ही हमें कंपटीशन देखने को मिलेगा। शुरुआत में टीम इंडिया के रोहित शर्मा, Virat Kohli जैसे बड़े बड़े बल्लेबाजों को आउट करने जिम्मेदारी हमारे तेज गेंदबाजों के कंधों पर है, क्योंकि हमें पता है यदि हमने उन्हें आउट कर दिया तो भारत के मिडिल ऑर्डर पर दबाव बनाकर हम उन्हें बहुत जल्द निपटा सकते हैं और यही हमारी रणनीति होने वाली है जिसे हम फॉलो करेंगे। तो दोस्तों, देखा आपने इन अफ्रीकी दिग्गजों का एटीट्यूड, जिनके बयानों ने तो करोड़ों हिंदुस्तानियों को गुस्से से आग बबूला कर दिया। लेकिन अब आपको क्या लगता है कि टीम इंडिया अफ्रीका को हराकर विश्व चैंपियन बनेगी या नहीं? अपनी कीमती राय नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, T20worldcup 2024 का दूसरा सेमीफाइनल मैच भारत और इंग्लैंड के बीच गयाना के प्रोविडेंस क्रिकेट स्टेडियम पर खेला गया, जहां पर इस मैच में इंग्लैंड की टीम ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। इस बीच भारतीय टीम ने 20 ओवर के अंदर रोहित शर्मा के सत्तावन और Suryakumar Yadav के सैंतालीस रन के दम पर एक सौ इकहत्तर रन सात विकेट बनाकर गंवा दिए। इस बीच इंग्लैंड टीम के लिए क्रिस जॉर्डन ने सर्वाधिक तीन विकेट लिए। हालांकि इसका पीछा करने के लिए आई इंग्लैंड की टीम के लिए जॉस बटलर ने तेईस, हैरी ब्रुक्स ने पच्चीस और जोफ्रा आर्चर ने इक्कीस रन का योगदान दिया। तो वहीं भारतीय टीम के लिए Axar Patel और Kuldeep Yadav ने तीन तीन विकेट लिए और Jasprit Bumrah को दो विकेट मिले, जिसके चलते इंग्लैंड की टीम सोलह दशमलव चार ओवर के अंदर एक सौ तीन रन पर ऑल आउट हो गई और इस मैच को भारतीय टीम अड़सठ रन से जीत गई, जिसके बाद ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ियों ने इंग्लैंड का मजाक उड़ाते हुए बयान दे दिया है, जिसमें डेविड वार्नर ने बयान देते हुए कहा है कि इंग्लैंड की टीम के खिलाफ भारतीय टीम के सेमीफाइनल में शानदार प्रदर्शन को देखकर मैं काफी खुश हूं।
मुझे बिल्कुल भी विश्वास नहीं है कि इस मैच के अंदर कैसे इंग्लैंड की टीम ने आसानी से भारतीय टीम के खिलाफ घुटने टेक दिए। हालांकि भारतीय टीम एक बेहतरीन टीम है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप अब अपनी टीम की मजबूती के साथ मैदान पर उतरेंगे। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि भारतीय टीम के पास में रोहित शर्मा जैसा बेहतरीन दिमाग है, जिसका उपयोग भारतीय टीम में बेहतर तरीके से किया है। तो दूसरी तरफ इंग्लैंड की टीम ने घटिया कप्तानी की, जिसके चलते इंग्लैंड की टीम इस मैच को हार गई। तो वहीं कप्तान मिचेल मार्श ने बयान देते हुए कहा है कि इंग्लैंड की टीम का यहां पर जीत दर्ज करना काफी ज्यादा जरूरी था, लेकिन इंग्लैंड की टीम ने जिस प्रकार से खेल दिखाया है वो इस बात को बता चुका है कि इंग्लैंड की टीम सेमीफाइनल में खेलने लायक टीम नहीं थी। हमने तो पहले ही कहा था कि इंग्लैंड की टीम को बेवजह सेमीफाइनल में डाला गया है, क्योंकि ये टीम बेहतर तरीके से जीत दर्ज करना नहीं जानती है। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा है कि इंग्लैंड की टीम के बाहर हो जाने से हमें काफी ज्यादा दुख है, क्योंकि अगर हम इंग्लैंड की जगह पर होते।